नमस्ते किसान भाई और बहनों, krishi gyan चैनल के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। किसान भाई और बहनों, आज के एपिसोड में हम बात करेंगे fall armyworm स्पोडोप्टरा फ्रूगीपरडा की पहचान एवं लक्षण के बारे में। किसान भाई और बहनों, मक्का पर आक्रामक कीट फॉल आर्मीवर्ग का larva पत्ती भंवर के अंदर रहकर बढ़ते हुए मक्का की पत्तियों पर फीड करता है। क्षति के लक्षणों में पत्तियों का छिलना,पिन छेद, छोटे से मध्यम लंबे छेद, समानांतर छोटे छेद और पत्तियों पर अनियमित आकार के छेद, पत्तियों के शीर्ष भाग का नुकसान, larva के चबाने वाली सामग्री की उपस्थिति और पत्ती भंवर में चबाने वाली सामग्री, मल पदार्थ खाए हुए पत्तों के ऊपर के पत्तों का गिरना होता है। फॉल आर्मीवर्म का जीवन चक्र गर्मियों के दौरान लगभग 30 दिन और वसंत और शरद ऋतु के दौरान 60 दिन, सर्दियों के दौरान 80 से 90 दिन का होता है। एक वर्ष में एक कीट की पीढ़ियों की संख्या मौसम पर निर्भर करती है, लेकिन एक मादा आमतौर पर अपने जीवन काल में लगभग 1500 अंडे देती है। किसान भाई और बहनों, अब कुछ तस्वीरों की सहायता से इसके जीवन चक्र को समझ लेते हैं। इस तस्वीर में आप मक्का के पौधे के शुरुआती अवस्था में तने को देख रहे हैं। इस तस्वीर में पत्ती पर फॉल आर्मीवर्म larva के अंडे आप देख सकते हैं। किसान भाई और बहनों, अंडों से तीन दिन बाद larva निकलते हुए आप देख सकते हैं। अंडों से काले सिर वाले larva निकलते हैं। larva की बने की अवस्थाएं। larva 1 मिलीमीटर से 45 मिलीमीटर तक बढ़ते हैं। मध्यम व बड़े आकार के larva पर विशिष्ट चिन्ह फॉल आर्मीवर्म की पहचान है। इस कीट का प्यूपा लाल भूरे रंग का होता है। प्यूपेशन आमतौर पर मिट्टी में 2 से 8 सेंटीमीटर की गहराई पर होता है। नर कीट पतंगों के अगले पंखों पर विशिष्ट सफेद निशान होते हैं। किसान भाइयों और बहनों, फॉल आर्मीवर्म का नियंत्रण कैसे करें? कीटों की तीव्रता के आधार पर कीटनाशकों का उपयोग करें। अजाडिराच्टिन 20 मिलीलीटर प्रति 10 लीटर मैनुअल या बैटरी स्प्रे पंप से स्प्रे करें। एक ही क्रिया वाले कीटनाशकों का बार बार उपयोग नहीं किया जाना चाहिए। स्प्रे नोजल को पत्ती भंवर की ओर निर्देशित किया जाना चाहिए, जिसमें larva आमतौर पर फीड करते हैं। मक्का में फॉल आर्मीवर्म रोकथाम हेतु एकीकृत कीट प्रबंधन। पूर्व बुवाई अभ्यास। गहरे प्रकाश और शिकारी पक्षियों के लिए प्यूपा को उजागर करने के लिए खेतों में गहरी जुताई करें। प्यूपा से व्यस्त उद्भव को कम करने के लिए नीम केक 250 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर का प्रयोग करें। प्राकृतिक शत्रुओं को आकर्षित करने के लिए खेत की मेड़ों को साफ रखें और फूलों के पौधों जैसे कि गेंदा, तिल, घोंसला, सूरजमुखी, धनिया, सौंफ आदि लगाएं।
बुवाई से छह पत्ती व सात पत्ती चरण से फूल अवस्था पर। फ्लैट बेड बुवाई के बजाय रिज और फरो बुवाई विधि का पालन करें। बेसल खुराक के रूप में एन, पी, के की केवल अनुशंसित खुराक लागू करें। बीजोपचार साइट्रानिलिप्रोल उन्नीस दशमलव आठ प्रतिशत थाइमेथोक्साम उन्नीस दशमलव आठ प्रतिशत एफ एस छः मिलीलीटर प्रति किलो बीज फसल के विकास के 15 से 20 दिनों तक सुरक्षा प्रदान करता है। मक्का खेत में और आसपास वयस्क कीट गतिविधि की निगरानी के लिए रात के घंटों के दौरान प्रकाश ट्रैप एक प्रति हेक्टेयर का उपयोग करें। फॉल आर्मीवर्म के अंडों व लार्वों का हाथों से विनाश करें। मक्का के खेतों के चारों ओर नैपियर घास, संकर नेपियर की तीन से चार पंक्तियां ट्रैप फसल के रूप में लगाएं। सह फसल जैसे चना, माश, काउपी आदि को दो अनुपात एक से चार, एक के अनुपात में लगाएं। बुवाई के बाद जल्द ही फेरोमोन्स ट्रैप चार प्रति एकड़ स्थापित करें। कीड़ों के अंडे के द्रव्यमान और लार्वा को कुचलकर विनाश करें। पहला स्प्रे पाँच प्रतिशत नीम के बीज की गिरी के अर्क या अजादोरेक्टिन पंद्रह सौ पीपीएम एक लीटर प्रति एकड़ पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी के साथ करें। अंडे के परजीवी जैसे टेलिनोमस रेपुस चार हजार प्रति एकड़ या ट्राइकोग्रामा प्रीतियोसम पचास हजार प्रति एकड़। साप्ताहिक अंतराल पर पैरास्टियड को खेतों में रिलीज करें। मक्का की फसल के बाद मक्का उगाने से बचें। यदि संक्रमण 10 प्रतिशत से अधिक है, तो फॉल आर्मीवर्म की रोकथाम हेतु अनुशंसित कीटनाशकों में से किसी एक का इस्तेमाल करें। क्लोरेंट्रानिलिप्रोल अठारह दशमलव पाँच एस सी अस्सी मिलीलीटर प्रति एकड़ शून्य दशमलव चार मिलीलीटर प्रति लीटर सिफारिश की जाती है। Pheromone trap fall armyworm lure के साथ फनल ट्रैप को हर सप्ताह फसल के साथ मेल खाते हुए फसल से एक फीट की ऊंचाई पर स्थापित किया जाना चाहिए। ट्रैप को न्यूनतम पचहत्तर फीट की दूरी से अलग किया जाना चाहिए। सप्ताह में दो या एक बार पकड़े गए पतंगों की संख्या के लिए ट्रैप का निरीक्षण करें। एक एकड़ के लिए नीम के बीज की गिरी का अर्क तैयार करना, एक एकड़ के लिए 10 किलो बीज गिरी की आवश्यकता होती है। पाउडर बनाने के लिए 10 किलोग्राम जरूरत की गुठली पीस लें। पाउडर को 50 लीटर पानी में रात भर भिगो दें। सूती कपड़े का उपयोग करके सामग्री को हिलाओ और छानो। फिल्टर्ड घोल 200 ग्राम डिटर्जेंट पाउडर या 200 मिलीलीटर साबुन का घोल डालें।
पानी मिलाकर 200 लीटर तक मात्रा बनाएं। अंडे परजीवी के रिलीज पर सावधानी, परजीवी रिलीज और रासायनिक कीटनाशकों के आवेदन के बीच न्यूनतम एक सप्ताह का अंतराल होना चाहिए। किसान भाइयों और बहनों, आशा करते हैं आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। किसान भाइयों और बहनों, वीडियो को लाइक करें, अपने किसान मित्रों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।